नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से और जीएस पेपर टू में जो इंडियन डायस्पोरा का टॉपिक है उससे भी आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, कुछ दिनों पहले यूएसए के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था, जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स फिलहाल यूएसए में पढ़ाई कर रहे हैं और उनकी यूनिवर्सिटीज अगर ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड कर रही हैं तो ऐसे स्टूडेंट्स का वीज़ा सस्पेंड कर दिया जाएगा, उनको वापस डिपोर्ट किया जाएगा उनकी होम कंट्रीज में। तो इसके खिलाफ आवाज़ उठाई यूएसए की विभिन्न यूनिवर्सिटीज़ ने। उन्होंने यूएसए के राष्ट्रपति के इस आदेश के बाद कोर्ट में जाने की धमकी दी। एक्सपर्ट्स का कहना था, यूएसए के राष्ट्रपति एक प्रकार से मजबूर करना चाहते थे विभिन्न यूनिवर्सिटीज़ को कि आप ऑनलाइन एजुकेशन के बजाय फिजिकल एजुकेशन प्रोवाइड कीजिए, मतलब इन प्रेजेंस एजुकेशन प्रोवाइड कीजिए, ताकि यूएसए के राष्ट्रपति जनता को ये दिखा सकें, देखो मैंने कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन को ठीक से संभाला है, सब कुछ नॉर्मल हो गया है, यूनिवर्सिटीज़ भी अब काम करने लगी हैं, यूनिवर्सिटीज़ फंक्शन करने लगी हैं। बट अब क्या हुआ है, यूएसए के राष्ट्रपति ने अपने इस आदेश को वापस ले लिया है। इसके पीछे देखो काफी सारे रीजन हैं। पहला रीजन ये है, ऑलमोस्ट 12 लाख के आसपास फॉरेन स्टूडेंट्स अभी यूएसए की विभिन्न यूनिवर्सिटीज में एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं। ऑलमोस्ट सतासी सौ स्कूल्स हैं जहां पर फॉरेन स्टूडेंट्स पढ़ते हैं और ये 12 लाख स्टूडेंट्स यूएसए की इकोनॉमी में, यूएसए की जॉब मार्केट में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं। और देखो, अगर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को यूएसए से डिपोर्ट कर दिया जाता तो जो ब्रांड यूएसए है, विभिन्न देशों के स्टूडेंट्स को लगता है यूएसए बहुत ही अच्छी डेस्टिनेशन है एजुकेशन प्राप्त करने के लिए, वो ब्रांड यूएसए हर्ट हो जाता और दोबारा फिर से यूएसए को as a education destination brand बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी और पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता। ये भी एक रीज़न है कि यूएसए की सरकार ने इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को डिपोर्ट करने का जो फैसला है उसे वापस ले लिया। देखो, अगर ये यूएसए का डिसीजन इंप्लीमेंट किया जाता तो हमारे देश के स्टूडेंट्स पर काफ़ी एडवर्स इंपैक्ट पड़ता, क्योंकि 12 लाख स्टूडेंट जो अभी यूएसए में पढ़ रहे हैं उनमें से 2 लाख इंडिया से हैं। चाइना के बाद सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स इंडिया के ही हैं जो फिलहाल अभी यूएसए में एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं। तो एक प्रकार से यूएसए के राष्ट्रपति ने अपने पुराने फैसले को जो वापस लिया है, ये राहत पहुंचाने वाला है। बट देखो, अब आप ध्यान से सुनिएगा, हमारा कितना नुकसान होता है हर साल इतने स्टूडेंट्स ना सिर्फ यूएसए बल्कि और दूसरे वेस्टर्न कंट्रीज में एजुकेशन प्राप्त करने के लिए जाते हैं। डेटा के अनुसार हर साल हमारे देश के स्टूडेंट्स 10 से लेकर 13 बिलियन डॉलर्स जो है दूसरे देशों के एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को देते हैं एज ए ट्यूशन फी। और बाद में देखो इनमें से बहुत से स्टूडेंट्स फॉरेन कंट्रीज में ही सेटल डाउन हो जाते हैं। और देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स तो ऐसे होते हैं जिनका फॉरेन कंट्रीज के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से एजुकेशन प्राप्त करने का मकसद ही ये होता है कि वो एजुकेशन प्राप्त करके वहीं पर सेटल डाउन हो जाएं। लेकिन इससे देश को काफ़ी नुकसान होता है। अगर देखो यही टैलेंटेड लोग, क्योंकि जो लोग दूसरे देशों में जाते हैं एजुकेशन प्राप्त करने के लिए वो कहीं ना कहीं मेरिट में ऊपर ही आते हैं, क्योंकि देखो इन फॉरेन एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस का एडमिशन का जो क्राइटेरिया होता है वो टफ होता है, टेस्ट क्लियर करना भी मुश्किल होता है। तो अच्छी खासी मेरिट वाले लोग जिनके अंदर टैलेंट है वही इस एग्जाम को क्लियर कर पाते हैं। लेकिन देश का नुकसान इस प्रकार से होता है, इतनी बड़ी संख्या में हमारे टैलेंटेड लोग दूसरे देशों में जाते हैं, वहीं सेटल डाउन हो जाते हैं, होस्ट कंट्री में उनकी इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, वहीं पर इंटेलेक्चुअल नॉलेज में अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं। आप देखो, देख लीजिए आज वर्ल्ड की जो बड़ी कंपनीज हैं, फॉर एग्जांपल गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, इन बड़ी कंपनीज में बड़े-बड़े पदों पर कितने इंडियंस हैं। अगर यही टैलेंटेड लोग वापस देश में आते, देश की नॉलेज इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करते, यहाँ पर जॉब जनरेशन में कंट्रीब्यूट करते, तो देश को कितना ज़्यादा फायदा होता। अब कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि ऐसे लोग जो सेटल डाउन हो जाते हैं वो वापस अपनी फैमिली को भी तो रेमिटेंस भेजते हैं ना, तो इससे देश को रेमिटेंस मिलती है। लेकिन देखो बहुत ही कम, क्योंकि ज़्यादातर ऐसे जो लोग होते हैं धीरे-धीरे करके अपनी फैमिली को भी उसी होस्ट कंट्री में लेकर जाते हैं, तो ना सिर्फ देश को इंटेलेक्चुअल नुकसान होता है बल्कि फाइनेंशियल नुकसान भी होता है। तो इस चीज़ को एड्रेस करने के लिए इकोनॉमिस्ट जगदीश भगवती ने अर्ली 1970s में एक फॉर्मूला प्रेजेंट किया था कि आप ब्रेन ड्रेन टैक्स लगाओ। मतलब अगर हमारे देश से स्टूडेंट्स या फिर टैलेंटेड लोग जो जाते हैं दूसरे देशों में सेटल डाउन होने के लिए, दूसरे देशों की सिटीजनशिप लेते हैं, तो उनके ऊपर एक टैक्स लगाया जाए, तभी हम उनको अलाउ करेंगे कि आप दूसरे देश में जाके सेटल डाउन हो सकते हो। बट अभी तक हमने इसे इम्प्लीमेंट नहीं किया है, और ना ही देखो हमने कुछ ऐसा बहुत बड़ा कैंपेन या फिर स्कीम चलाई हो कि हम फॉरेन में सेटल डाउन हुए हमारे जो टैलेंटेड लोग हैं उनको एंकरेज कर सकें कि वापस आप आइए देश में, देश की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कीजिए, यहाँ पे नॉलेज इकोनॉमी को बनाने में सरकार की मदद कीजिए। नहीं, ऐसा कोई कॉन्क्रीट एफर्ट नहीं देखने को मिल रहा सरकार की तरफ से।
अभी फिलहाल एनडीए की सरकार है, उससे पहले यूपीए की सरकार थी। दोनों सरकारों ने ये माना कि भारतीय मूल के जो लोग विदेशों में अभी बस गए हैं वो एक प्रकार से इंडिया के लिए ब्रेन बैंक है, इंडिया की डेवलपमेंट में अपना कंट्रीब्यूशन देंगे। लेकिन देखो, ऐसा बहुत कुछ खास कंट्रीब्यूशन दिया गया हो विदेशों में भारतीय मूल के जो लोग बसे हैं उनके द्वारा दिखता नहीं है। इक्का दुक्का इन्वेस्टमेंट भी देखने को मिलती है और कहीं-कहीं उनके प्रयास भी देखने को मिलते हैं अलग-अलग जगहों पर डेवलपमेंट लाने में, स्टार्टअप्स में। लेकिन देखो, जैसा हमने उम्मीद किया था, खास करके 2000 के बाद, कि जिस प्रकार से जापान, साउथ कोरिया, चाइना, इन देशों के लोग जो विदेशों में बसे थे वो वापस अपने देश में आए, उन्होंने अपने देश को स्ट्रोंग बनाया। हमारे भारतीय मूल के जो लोग विदेशों में बसे हैं वो भी वापस इंडिया में लौट के आएंगे 2000 के बाद, लेकिन वो आए नहीं बड़ी संख्या में, ऐसा आर्टिकल के द्वारा कहा जाता है। और कंक्लूजन में ये कहा जाता है कि सरकार को अब इस चीज़ पर ध्यान देना चाहिए, या तो ब्रेन ड्रेन टैक्स लगाना चाहिए। अब देखो, आईआईटी में आपको पता है कितनी अच्छी एजुकेशन मिलती है और वो सब्सिडाइज्ड है, कितनी कम फीस पे मिलती है। अब आईआईटी से शिक्षा प्राप्त करके कोई पर्सन सीधा विदेश में एक और डिग्री हासिल करता है, वहीं पर सेटल डाउन हो जाता है, तो फिर सरकार का क्या फायदा हुआ, आप बताइए। मतलब आईआईटी जहां पे इतनी सस्ती एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है वो टैक्स पेयर्स का पैसा है, जनता ने जो टैक्स अदा किया है उनसे आईआईटी चलते हैं, तो फिर क्या उनका फर्ज नहीं बनता देश के लिए कुछ करें? अगर देखो कोई वापस आता है तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन नहीं आता है तो सरकार को ब्रेन ड्रेन टैक्स लगाना चाहिए या फिर इंसेंटिवाइज करना चाहिए वापस इंडिया में आके काम करने के लिए।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.